तो आठ अपराधी, आठ से नौ दिन की घटना, कई सारे सवाल और इन सवालों के बीच में अभी भी सभी की गिरफ्तारी का इंतजार। कुछ और जानकारियां हैं, मल्लिका आपको देंगे।
बिल्कुल शुभांकर, सिद्धू मूसेवाला की हत्या को नौ दिन बीत चुके हैं, लेकिन अब तक पुलिस को कोई ठोस कामयाबी नहीं मिली है। लेकिन पुलिस का ये दावा है कि उन आठ शूटरों की पहचान हो चुकी है जिनका नाम इस हत्याकांड में सामने आ रहा है। सिद्धू का मर्डर चार राज्यों के शूटर्स, आपको यहाँ पर हम उनकी तस्वीरें भी दिखा रहे हैं, ये तस्वीरें जारी की गई हैं, ये ये वो शूटर्स हैं जिनका हाथ इस हत्याकांड में शामिल बताया जा रहा है। एक अहम गिरफ्तारी इस पूरे मामले में अब तक हुई है उस शख्स की जिसने इन शूटर्स को गाड़ी मुहैया कराई थी। एक रिपोर्ट दिखाते हैं आपको।
गोलियों की तड़तड़ाहट की वो गूंज, वो दहशत भरी दोपहरी, वो सी सी टी वी से झांकते सुराग और थार गाड़ी में पड़े सिंगर का वो बेदम जिस्म, ये सब कुछ नौ दिन पुराना है। इतना पुराना कि अब इनके सहारे नए नए सवाल खड़े होने लगे हैं। मगर इसी बीच पंजाब पुलिस की फाइल से एक नए खुलासे का पन्ना खुल गया। ये सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के सिलसिले में पुलिस की फाइल का वो पन्ना था जिससे कुछ नए नाम, कुछ नए चेहरे और कुछ नया झांक रहा था। ये हैं वो नए चेहरे। पंजाब के सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या में आठ शूटरों के शामिल होने का शक है और जांच एजेंसियों को अब तक जो सुराग मिले हैं उनमें यही आठ चेहरे हैं जिन्हें सिंगर का शूटर माना जा रहा है। सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में इन पांच आरोपियों के शामिल होने पर सबसे ज्यादा शक गहरा रहा है। अब तक की पुलिस तफ्तीश के मुताबिक आठ ऐसी तस्वीरें जारी हुई हैं जिनके बारे में माना जा रहा है कि सिद्धू मूसेवाला पर इन्हीं आठ लोगों की बंदूकों ने मौत बरसाई थी। तीस गोलियों ने सिद्धू मूसेवाला के इकलौते जिस्म में चौबीस छेद कर दिए थे। संदिग्ध आठ शूटर। शूटर एक सुभाष बनोदा महाराष्ट्र, शूटर दो संतोष जाधव महाराष्ट्र, शूटर तीन सौरभ राजस्थान, शूटर चार मंजीत, शूटर पांच प्रियव्रत और फौजी सोनीपत हरियाणा, शूटर छह हरकमल पंजाब, शूटर सात जगरूप सिंह उर्फ रूपा पंजाब।
मनप्रीत सिंह गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक मनप्रीत उर्फ मन्नू मोगा, रूपा अमृतसर जोड़ा गांव, मन्नी अमृतसर खुर्सी गांव, प्रियव्रत फौजी सोनीपत और अंकित सेरसा सोनीपत की मूसा हत्याकांड में अहम भूमिका रही है।
सिद्धू मूसेवाला की हत्या में शामिल अभी तक एक भी शूटर गिरफ्तार नहीं हो पाया है। वहीं पूछताछ के आधार पर तकरीबन सात ऐसे संदिग्ध शूटर हैं जो कहीं ना कहीं lawrence bishnoi से जुड़े हुए हैं। उनकी तलाश में ताबड़तोड़ चार राज्यों में छापेमारी की जा रही है। सूत्रों के मुताबिक सिद्धू मूसेवाला की हत्या में शामिल शूटरों में से तीन पंजाब के, दो पुणे महाराष्ट्र के, एक राजस्थान का और दो हरियाणा के शामिल हैं।
अभी तक जो चेहरे और उनकी सच्चाई सामने आई है, उससे तो यही लगता है कि कातिलों ने सिद्धू मूसेवाला को मौत के घाट उतारने से पहले कितनी बड़ी और जबरदस्त प्लानिंग की थी। मिली जानकारी कहती है कि अब तक जिन शूटरों की पहचान हुई है उनका ताल्लुक आखिर भारतीय स्तर पर है। मसलन सिद्धू मूसेवाला की हत्या के लिए कई गैंग के गुर्गे और शूटरों को इस काम पर लगाया गया। पुलिस की जानकारी से पता चलता है कि ये एक इंटरस्टेट गैंग सिंडिकेट का काम है, जिसमें तीन शूटर पंजाब से थे, दो शूटर्स हरियाणा के और दो शूटर्स पुणे महाराष्ट्र के अलावा एक शूटर राजस्थान का बताया जा रहा है। बकौल पुलिस जांच आरोपियों में से प्रियव्रत फौजी पर हरियाणा पुलिस ने मूसेवाला की हत्या को लेकर पच्चीस हजार का इनाम भी रखा है। फौजी बिट्टू बरोड़ा के पिता कृष्ण की हत्या में भी शामिल रहा है और एक दर्जन से ज्यादा आपराधिक वारदातों में उसकी तलाश है, जबकि फौजी रामकरण गैंग का शार्प शूटर भी रहा है। पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में रविवार रात को पंजाब पुलिस ने एक बार फिर से हरियाणा के फतेहाबाद में दबिश दी। मोगा पुलिस ने मुस्सावाली गांव के देवेंद्र उर्फ काला को गिरफ्तार किया। मूसेवाला हत्याकांड में फतेहाबाद से ये तीसरी गिरफ्तारी है। फिलहाल पंजाब पुलिस सामने आए उन आठ चेहरों और फतेहाबाद से पकड़े गए शार्प शूटर देवेंद्र उर्फ काला के साथ साथ उन तमाम लोगों को कानून के शिकंजे में घेरने की कोशिश में लगी है जिन्होंने सिंगर का सीना छलनी कर दिया। इसी बीच sidhu moosewala murder case में पुलिस के हाथ एक खास सी सी टी वी फुटेज लगा है, जिसमें दो संदिग्ध गैंगस्टर दिखाई दे रहे हैं। ये सी सी टी वी फुटेज एक पेट्रोल पंप से मिला है। ये पेट्रोल पंप हरियाणा के फतेहाबाद के गांव बीसला में है। फिलहाल तो पुलिस सी सी टी वी के साथ साथ उन तस्वीरों को हाथ में लेकर पंजाब से लेकर महाराष्ट्र तक जर्रा जर्रा खंगाल रही है। देखना दिलचस्प रहेगा कि आखिर नौ दिन के बाद अब और कितने दिनों तक पुलिस सिद्धू के शूटरों को सलाखों के पीछे पहुंचाने में कामयाब हो पाती है। चंडीगढ़ से सत्येंद्र चौहान, मानसा से अरविंद ओझा के साथ तंसीम हैदर, दिल्ली आज तक।